हेलो एवरीवन, आज के सीरीज में मैं आप सभी के साथ उत्तराखंड करंट अफेयर्स से related most important selected questions को शेयर कर रही हूं, जो आप सभी की आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप लोग इस सीरीज में लास्ट तक बने रहें और डेली इसी तरीके की सीरीज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, राज्य में स्थित जोशीमठ मलारी हाईवे निम्न में से किस देश के बॉर्डर से जुड़ा हुआ है? तो जोशीमठ मलारी हाईवे जुड़ा हुआ है चीन देश के बॉर्डर से, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। सेकंड क्वेश्चन है, देखिए, निम्न में कौन सा कार्टून उत्तराखंड में नशा मुक्ति के खिलाफ लड़ाई के लिए तैयार किया गया है? तो नशा मुक्ति के खिलाफ लड़ाई के लिए जो तैयार किया गया कार्टून है वो है लाठी, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लक्ष्य सेन को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार प्रदान किया गया। लक्ष्य सेन का संबंध उत्तराखंड के किस जिले से है? तो इनका संबंध है अल्मोड़ा जिले से, ठीक है। और देखिए, लक्ष्य सेन के रिगार्डिंग एक और पॉइंट मैं आपको क्लियर कर दूं, इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम जो 2022 में बर्मिंघम में आयोजित हुए थे, ठीक है, कहाँ आयोजित हुए थे? बर्मिंघम में आयोजित हुए थे, उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, तो आपको ये भी याद रखना है। और साथ ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा इनको अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया, ठीक है, कौन से पुरस्कार से अगर पूछा जाए तो अर्जुन पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से है? तो आपसे पूछा जा सकता है कौन से खेल से संबंधित है, तो ये बैडमिंटन प्लेयर है, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, उत्तराखंड के वर्तमान आठवें राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वर्तमान राज्यपाल हैं आठवें नंबर के गुरमीत सिंह, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए कि पहले राज्यपाल उत्तराखंड के कौन थे, तो सुरजीत सिंह बरनाला जो थे हमारे राज्य के पहले राज्यपाल थे। इसके अलावा देखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि पहली महिला राज्यपाल उत्तराखंड की कौन थी, तो मार्गरेट अल्वा थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पहली महिला राज्यपाल बनी थी। अगला क्वेश्चन है, तीलू रौतेली का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 8 अगस्त 1661 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, गणतंत्र दिवस पर राजपथ में उत्तराखंड की झांकी केदारखंड ने कौन सा स्थान प्राप्त किया था? देखिए, 2021 की गणतंत्र दिवस परेड में उत्तराखंड की झांकी थी केदारखंड, इसको मिला था तीसरा स्थान, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के ऋषिकेश के तहसील चौक का नाम बदलकर क्या रखा गया है? देखिए, ऋषिकेश में जो तहसील चौक है इसका नाम बदलकर रखा गया है गौरा देवी चौक, ठीक है, ये क्या थी? चिपको वुमन थी, इनके नाम से इस चौक का नाम रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस जिले में मौजूद शेषनाग देवता मंदिर में नाग पंचमी के अवसर पर हर साल एक भव्य मेले का आयोजन किया जाता है? तो देखिए, भव्य मेले का आयोजन किया जाता है उत्तरकाशी जिले में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा में रही लाल ढांग गेंडी खाता सड़क कहाँ स्थित है? देखिए, लाल ढांग गेंडी खाता सड़क आपसे पूछा जा रहा है, तो ये स्थित है हरिद्वार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, उत्तर भारत का पहला आर्किड पार्क उत्तराखंड के किस जिले में बना है? तो ये बना है चमोली के गोपेश्वर में, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, यूनेस्को ने फूलों की घाटी को किस वर्ष विश्व धरोहर घोषित किया था? देखिए विश्व धरोहर आपसे पूछा जा रहा है तो ये किया गया था 2005 में। और अगर आपसे पूछा जाए कि फूलों की घाटी कौन से जनपद में स्थित है तो आपको याद रखना है ये चमोली में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है देखिए मार्च 2021 में उत्तराखंड के किस शहर का नाम बदलकर कण्व नगरी रखा गया है? देखिए कण्व नगरी आपसे पूछा जा रहा है तो कोटद्वार का नाम बदलकर कण्व नगरी रखा गया है। जैसा कि आप लोग जानते भी होंगे जो कण्वाश्रम है उसी के नाम पर रखा गया है, ठीक है ना। कण्वाश्रम क्यों प्रसिद्ध है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा भी जाता है, तो दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम के लिए प्रसिद्ध है और इसी के आधार पर इसका नाम कण्व नगरी रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए 22 जनवरी 2021 को उत्तराखंड के किस जिले में राज्य का पहला बाल मित्र पुलिस थाना खोला गया? देखिए पहला बाल मित्र पुलिस थाना आपसे पूछा जा रहा है तो ये खोला गया है देहरादून में, ठीक है। और इसकी शुरुआत की थी मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है साइबर अपराधों पर अंकुश लगाने के लिए कुमाऊं का पहला साइबर थाना कहाँ खोला गया? देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, साइबर अपराधों पर रोक लगाने के लिए, ठीक है ना, कुमाऊं का पहला साइबर थाना खोला गया रुद्रपुर में, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन उत्तराखंड में अपनी संस्कृति को बढ़ावा देने और जागरूक करने के लिए पहाड़ी कार्टून चित्रों और लाठी कला के साथ चर्चा में आई? तो इसका राइट आंसर है कंचन जदली, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हाल ही में केंद्र शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा की ओर से परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2020-21 में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो इसमें उत्तराखंड को 35वां स्थान प्राप्त हुआ था, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अपनी सरकार मोबाइल ऐप लॉन्च किया, यह ऐप किसके द्वारा विकसित किया गया है? देखिए कौन सा ऐप है, अपनी सरकार मोबाइल ऐप, तो ये ऐप विकसित किया गया है आईटीडीए द्वारा, सूचना प्रौद्योगिकी विकास एजेंसी द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में अखरोट उत्पादन में उत्तराखंड का रैंक स्थान कौन सा है? देखिए उत्तराखंड की कौन सी रैंक है या पोजीशन है अगर आपसे पूछा जाए तो उत्तराखंड जो है अखरोट उत्पादन में दूसरे स्थान पर आता है, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है देखिए उत्तराखंड सरकार द्वारा राज्य के कला, पर्यटन और संस्कृति का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो देखिए जो इंडियन आइडल के विनर थे पवनदीप राजन, उन्हें इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये तो थे आज के 20 most important selected current affair से रिलेटेड क्वेश्चंस जो आप सभी के साथ मैंने इस वीडियो के माध्यम से शेयर किए। तो फ्रेंड्स I hope कि आप सभी के लिए ये सीरीज हेल्पफुल रही होगी। इसी तरीके की डेली सीरीज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सीरीज में रीजनिंग के क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।